तो फ्रेंड्स, आपके लिए टाइम शेड्यूल इस समय क्या होना चाहिए आपका फॉर प्रिपरेशन neet के लिए आपका, ठीक, क्योंकि आपसे कोई ये नहीं पूछेगा कि आप सेलेक्ट क्यों नहीं हुए, किस वजह से नहीं हुए, आपकी क्या कंडीशन रही थी। लोगों को सिर्फ रिजल्ट चाहिए होता है, आप हुए या नहीं हुए, बस इस बात से मतलब उनको। अगर आप हो जाएंगे तो लोग आपकी तारीफ करते फिरेंगे और नहीं होंगे तो आपको चार तरह की बातें सुनाएंगे आपको। उनको इससे कोई मतलब नहीं है कि आपके साथ क्या कंडीशन चल रही थी, आपने कैसा किया, आपने अपना पूरा एफर्ट लगाया कि नहीं लगाया आपका। उन्हें तो सिर्फ आपका रिजल्ट से मतलब होता है। तो इसलिए इस लॉकडाउन का पूरे टाइम का यूटिलाइजेशन कीजिए आपका, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके ना उतना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ लीजिए। सबसे पहले आप जैसे ही उठते हैं, उठने के बाद तुरंत आप पढ़ने बैठ जाइए। पढ़ने के बाद थोड़ी देर पढ़ लीजिए, उसके बाद फिर आप फ्रेश होइए, आप खाना खाइए, नाश्ता कीजिए, उसके बाद फिर पढ़ने बैठ जाइए। पढ़ने के बाद नहाना धोना स्टार्ट कीजिए, नहाइए धोइए, खाना खाने के बाद फिर दोबारा पढ़ने बैठ जाइए। यहाँ जो 3-4 महीने का जो टाइम पीरियड है आपका जो neet के लिए आपका, उस टाइम पीरियड में सिर्फ आपको यूटिलाइजेशन इतना करना है कि आपको आपकी पढ़ाई से मतलब होना है और किसी से कोई मतलब नहीं होना है। ना तो किसी दोस्त से मतलब होना चाहिए आपको, ना ही किसी रिलेटिव से मतलब होना चाहिए। कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, क्या हो रहा है, किसी से कोई लेना नहीं। बस एक कमरे में बंद कर लीजिए और बस पढ़ते रहिए आपका। थोड़ा सा बीच बीच में ब्रेक लेते रहिए तो 5-10 मिनट का आपका, जब बोर होने लगे और दोबारा पढ़ने बैठ जाइए। क्योंकि जब आप सेलेक्ट नहीं होंगे तब यही लोग जो आपको इस समय कहते हैं कि यार मेरे दोस्त आप यहाँ घूमने चलते हैं, रिलेटिव्स कहते हैं कि इसकी शादी में नहीं आ रहे, तुम यहाँ नहीं आ रहे, वहाँ नहीं आ रहे, तो वही लोग आपको ताने सुनाने लगे, वही आपसे क्वेश्चन करने लगे क्यों बेटा, क्या मेहनत नहीं की तुमने, क्या हो गया, क्यों नहीं पढ़े तुम इतना। इसलिए आपको इन सब चीज़ों को छोड़ गए, केवल आपको अपनी पढ़ाई पर फोकस करना है आपको, क्योंकि आपको कोई भी आपसे कोई रीज़न नहीं पूछेगा, ना ही कोई आप रीज़न को जानने में इंटरेस्ट तक नहीं होगा आपके कि आप किस रीज़न की वजह से आपका फेल हो गए, किस रीज़न की वजह से सिलेक्ट नहीं हो गए। इसलिए अगर सिलेक्शन चाहिए तो सिर्फ पढ़ाई चाहिए आपको, तो दिन भर से पढ़िए और पूरी मेहनत से करिए। पढ़ने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इस समय ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाइए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप जो जैसे MTG हो गई आपकी बुक्स, ये कोई मतलब मैं वो नहीं कर रहा हूँ, MTG और 32 ईयर्स सॉल्व पेपर्स हो गए, जो NCERT based book है उनसे ऑब्जेक्टिव लगाइए ज़्यादा से ज़्यादा आपका, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन आपके उसमें से क्या वो रिपीटेड होते हैं, वही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी आ जाते हैं आपका। और मेन आपका जो बायोलॉजी में NCERT focus कीजिए, इसके अलावा फिजिक्स केमिस्ट्री में भी आप अच्छे से अच्छे मेहनत कीजिए आपका। केमिस्ट्री में भी आपके NCERT का बहुत सारा पोर्शन आता है, मोस्ट ऑफ 90% आपकी NCERT देखने के लिए मिल जाती है। और फिजिक्स में क्या होता है, न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन तो है, बस न्यूमेरिकल थोड़ा बहुत आपका जो क्वेश्चन रहता है वैल्यू चेंज कर देते हैं आपका, आता वही फॉर्मूला बेस्ड रहता है, एक दो फॉर्मूले को मिक्स करके एक नए टाइप का क्वेश्चन बनाती है तो और आप उसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए आपके माइंड को इस तरह सेटअप कीजिए कि आपको आसानी से इजिली उसको क्रैक कर सकें आपका। और उस टाइम पीरियड का बिल्कुल ध्यान रखिए कि आपको कम टाइम में बहुत ज़्यादा करना है आपका, ठीक। आपके पास टाइम कम है क्योंकि पेपर आपका आ रहा है आपका, ठीक। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा।